Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट के कमेंट्स आ रहे हैं कि neet 21 का एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय कोई मिस्टेक हो गई है तो उनका फॉर्म एक्सेप्ट होगा या नहीं, क्योंकि अभी करेक्शन विंडो की डेट भी क्लोज हो चुकी है। और ये कैसे पता चला कि उनके एप्लीकेशन फॉर्म में मिस्टेक है या नहीं। किसी किसी स्टूडेंट के फ़ोटो, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन में भी प्रॉब्लम है, तो इन सब के बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन अवश्य प्रेस करें। तो सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर दूं कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय अगर कोई नेम की मिस्टेक हो गई है, एड्रेस गलत हो गया है या फिर अन्य प्रकार की कोई मिस्टेक हो गई है, या फिर आपके डॉक्यूमेंट्स में भी कोई मिस्टेक है, जैसे टेंथ की मार्कशीट में नेम की स्पेलिंग कुछ और है, ट्वेल्थ की मार्कशीट में कुछ और है, या फिर किसी पर सरनेम लगा हुआ है किसी मार्कशीट में, तो इस कंडीशन में आपको ज़रा भी टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। आपका एप्लीकेशन फॉर्म एक्सेप्ट हो जाएगा और आपको एप्लीके एडमिशन लेते समय कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। बस आपको एडमिशन के समय एक एफिडेविट देना होगा कि मेरे डॉक्यूमेंट्स या फिर एप्लीकेशन फॉर्म में मिस्टेक हो गई है। ये इंफॉर्मेशन एमसीसी के एफएक्यू के पेज नंबर 14 पर क्लियर लिखी गई है। क्वेश्चन नंबर 42 आप देख सकते हैं। तो इसमें आपको ज़रा भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। एफिडेविट आराम से बन जाता है। सौ रुपये का स्टाम्प लेकर के किसी भी साइबर कैफे वाले से आप उस पर लिखवा के वकील से नोटेरी करवा लें, तो इसमें आपके सौ से दो सौ रुपये का एक्सपेंस होगा इसमें, तो आराम से हो जाएगा। इसमें कोई टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अभी जिन कैंडिडेट के फ़ोटो में प्रॉब्लम है, जैसे किसी ने नेम और डेट नहीं लिखी है, सिग्नेचर कैपिटल में है, या फिर कोई अन्य प्रकार की प्रॉब्लम है जिनके एप्लीकेशन फॉर्म में मिस्टेक थी, तो एनटीए ने उनके नेम और मोबाइल पर एसएमएस भेज दिया था, री अपलोड करवा लिया था अगर किसी की प्रॉब्लम हुई थी तो। फिर भी इसके बारे में टेंशन न लें, आप लॉगिन करके वहाँ पर री अपलोड का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो इमेज में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी हमें कैसे पता लगेगा कि हमारे एप्लीकेशन फॉर्म में कोई मिस्टेक है या नहीं है, तो इसका तो मालूम नहीं चलता है, मगर जो मिस्टेक है उसका बाद में सॉल्यूशन हो जाता है। तो सौ बातों की एक ही बात है कि आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करके कंफर्मेशन पेज डाउनलोड कर लिया है तो आपका फॉर्म अवश्य ही एक्सेप्ट होगा और आप अवश्य ही एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो मेरा ये वीडियो बनाने का मतलब यही था कि काफ़ी सारे स्टूडेंट इस कंडीशन में अभी काफ़ी सारी टेंशन्स में हैं, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत ही नहीं है। आपको अपने स्टडी पर कंटिन्यू फोकस रखना है। तो ये एक छोटा सा वीडियो था, मैं सोचता हूँ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मिलेंगे नए अब वीडियो में नई अपडेट के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।